जय हिंद साथियों, आप सभी को आपके अपने YouTube channel CG study zone में बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर हम लोग संविधान के क्लास में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, सर्वोच्च न्यायालय। क्या जी आपका सर्वोच्च न्यायालय के बारे में यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसा होता है, उनको पद की शपथ कौन दिलाता है, उनको पद से हटाता कौन है। इससे सारे रिलेटेड क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाने के बहुत चांस है, इन सभी क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। साथ ही शॉर्ट डिटेलिंग भी यहाँ पे हम लोग समझेंगे। ठीक है, तो अगर आपको इस टॉपिक का पीडीएफ, किसका सर्वोच्च न्यायालय का पीडीएफ चाहिए तो Cg Study Zone के टेलीग्राम लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मिल जाएगा। या ये मेरा मोबाइल नंबर है, यहाँ पे भी आपको सेंड पीडीएफ करके व्हाट्सअप कीजिए, आपको पीडीएफ फ्री में प्रोवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो अभी तक हम लोग संविधान के क्लास में इन इन टॉपिकों को बहुत डिटेलिंग से पढ़े हैं। लास्ट टॉपिक पढ़े थे मंत्रिपरिषद, मंत्रिपरिषद को भी बहुत डिटेलिंग से पढ़े हैं। इसको आपको देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा या प्लेलिस्ट डला हुआ है संविधान एमसीक्यू के नाम से, वहाँ पे आप जाके देखिए, बहुत डिटेलिंग से बताएं जो आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो अपन ज़्यादा बात ना करते हुए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला बोलता है, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है। किसकी बोल रहा है? सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या। इससे पहले हम लोग क्वेश्चन आगे बढ़े तो कुछ हाई कोर्ट के कुछ डिटेलिंग बात, जो डिटेलिंग टॉप, टॉपिक है उनको डिस्कस करते हैं, पॉइंट को, जो आपके सभी क्वेश्चन, जो आगे क्वेश्चन बनाएंगे उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि बेसिक जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा देखा जाए तो भारतीय संविधान में न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका, ये जो है लोकतंत्र के तीन स्तंभ माने गए हैं। कौन कौन सा? न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका। कार्यपालिका और विधायिका को हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, आज पढ़ेंगे न्यायपालिका। तो न्यायपालिका भारतीय संविधान में एकीकृत न्यायपालिका की व्यवस्था की गई है। कैसी व्यवस्था है? इंपॉर्टेंट है, एकीकृत न्यायपालिका व्यवस्था। अब कई लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि एकीकृत न्यायपालिका क्या है, क्या एकीकृत न्यायपालिका क्या है। ठीक, अगर देखा जाए तो पूरे देश में, जो भारत में, भारत देश में न्यायपालिका तीन पद सोपान में बांटा गया है। कैसे? तीन पद सोपान में बांटा गया है। देश में देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट है, राज्य में देखा जाए तो हाई कोर्ट निर्णय लेता है किसी भी मामलों में, और जिले स्तर पर देखा जाए तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आपके किसी भी मामलों पे निर्णय लेता है। इसीलिए भारतीय न्याय व्यवस्था को एकीकृत न्याय व्यवस्था की संज्ञा दिया गया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में, संविधान के भाग पाँच में आर्टिकल 124 से 147 में सुप्रीम कोर्ट का उल्लेख है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया एग्जाम में। आर्टिकल 124 से 147 किसका प्रावधान है? सुप्रीम कोर्ट का प्रावधान किया गया है। ठीक, और इसके साथ कुछ महत्वपूर्ण आर्टिकल है आपके। आर्टिकल 124, 124 में बताया गया उच्चतम न्यायालय की स्थापना गठन बताया गया। क्या बताया? उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन बताया गया। यहाँ पे बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों का चुनाव कैसे होता है, उनको पद से कैसे हटाया जाता है, उनको पद का शपथ कौन दिलाता है, इन सारी चीज़ों को बताया गया आर्टिकल 124 में। ठीक है, इन सभी के बारे में जानकारी बताया 124 में। लेकिन इन सभी प्रावधानों को आर्टिकल 124 के सब आर्टिकल, इन सब आर्टिकलों में पार्ट में बांटा गया है अलग अलग। तो इनको थोड़ा सा डिटेलिंग देखते हैं। जैसे 124 एक में बताया क्या है आपका 124 एक, 124 एक में बताया गया है आपका क्या जी, न्याय सुप्रीम कोर्ट का गठन बताया गया है। ठीक, सुप्रीम कोर्ट का गठन है। तो आप सबको पता होगा सुप्रीम कोर्ट का गठन कब किया गया है, नहीं पता है तो याद रख लीजिए, सुप्रीम कोर्ट का गठन हुआ था 1950। क्वेश्चन बनता है, कभी पूछ सकते हैं, 1950 में सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया है। तब जो इसमें जब गठन किया गया था तो न्यायाधीशों की संख्या कितनी थी, यहाँ पे सात प्लस एक, टोटल आठ न्यायाधीशों की संख्या थी। सात अन्य थे और एक मुख्य न्यायाधीश, टोटल मिला के आठ न्यायाधीशों की संख्या है थी ना। अभी वर्तमान में आपका तैंतीस अन्य न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश है। टोटल आपके चौंतीस क्या हैं, आपके क्या हैं, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं। ठीक, कितने सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, चौंतीस है। वर्तमान में आपके धनंजय वाई चंद्रचूड़ आपके पचासवें नंबर के क्या हैं, मुख्य न्यायाधीश हैं। अब आपके दिमाग में ये भी आना चाहिए कि जो सुप्रीम कोर्ट में ये इन न्यायाधीश, ये जो न्यायाधीश हैं उनको घटाना और बढ़ाना किसके हाथ में रहता है, ये आपके संसद के हाथ में रहता है। किसके हाथ में, संसद के हाथ में रहता है। कि न्यायाधीशों को घटाना बढ़ाना सब किसके हाथ में रहता है, आपका संसद के हाथ में रहता है। ये हो गया आर्टिकल नंबर 124 एक। आर्टिकल नंबर 124 दो में क्या बताया गया है कि न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है। आप सबको पता होगा कि न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है जी, आपका राष्ट्रपति करता है। कौन करता है, राष्ट्रपति उसके न्यायाधीश की नियुक्ति करता है, उसको शपथ भी राष्ट्रपति ही दिलाता है और अपना त्याग भी देगा तो त्यागपत्र भी देगा तो किसको देगा, न्यायाधीश को ही देता है। कौन, सुप्रीम कोर्ट के जितने भी न्यायाधीश हैं, है ना। तो आप लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि क्या राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं वो किसी भी व्यक्ति को न्यायाधीश नियुक्त कर सकते हैं क्या, है ना। तो देखा जाए तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। भारत के सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति, जो ये न्यायाधीश है उनकी नियुक्ति कॉलेजियम प्रणाली, कॉलेजियम सिस्टम के आधार पर किया जाता है। ठीक है, किसके आधार पर, कॉलेजियम सिस्टम के आधार पर। अब कई लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि ये कहाँ गया जी मार्कर, ये ये कॉलेजियम सिस्टम, ये कॉलेजियम सिस्टम या कॉलेजियम प्रणाली क्या होता है। ठीक, आना चाहिए, नहीं आ रहा है दिमाग में तो ज़रूर आना चाहिए कि क्या होता है। इसको मैं एकदम शॉर्ट तरीके से बताता हूँ कि हाई कोर्ट के चार और एक, टोटल पाँच जज, चार अन्य और एक मुख्य न्यायाधीश, टोटल पाँच न्यायाधीश की एक पैनल बनती है। क्या बनता है? इनका एक पैनल बनता है, जिसमें बहुमत के आधार पर किसी भी व्यक्ति का नाम सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के लिए मंत्रिपरिषद के पास, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश का के लिए नाम किसके पास? आपका मंत्रिपरिषद के पास भेजे दिया जाता है। मंत्री उन उन नामों को राष्ट्रपति को प्रेषित करता है। मंत्री किसको भेजेगा? राष्ट्रपति को भेजेगा उन नामों को, है ना, उन नामों को प्रेषित करेगा। राष्ट्रपति उस व्यक्ति को जिसका नाम मंत्रिपरिषद ने नियुक्त किया है उसी को ही क्या करेगा, वो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश नियुक्त करेगा। तो डायरेक्ट राष्ट्रपति नहीं करता। क्या होगा? कॉलेजियम प्रणाली के तहत क्या होता है, ये पैनल बनता है। पैनल ने बहुमत के आधार पर जो होगा उसको मंत्रिपरिषद के पास भेजेगा, मंत्रिपरिषद जाके राष्ट्रपति को देता है, तब राष्ट्रपति उसे नियुक्त करता है। ये एकदम शॉर्ट में बताए क्या है कॉलेजियम प्रणाली, कॉलेजियम प्रणाली। यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि कॉलेजियम सिस्टम को बहुत ही शॉर्ट में बता दिया मैं, है ना, एकदम शॉर्ट तरीके से बता दिया कि कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है, एकदम सरल तरीके से। फिर एक बार रिपीट करता हूँ, एक पैनल होता है पांच लोगों का, ये पांच लोग क्या करेंगे, बहुमत के आधार पर मंत्रिपरिषद के पास नाम भेजेंगे। मंत्रिपरिषद किसको भेजेगा? राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति उसी आदमी को नियुक्त करेगा जो मंत्रिपरिषद ने नाम भेजा है। ठीक, आपको यहाँ से ये पता चलता है कि राष्ट्रपति अपनी इच्छा से किसी भी व्यक्ति का नाम सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के लिए नियुक्त नहीं कर सकता, बल्कि जो नाम कॉलेजियम कॉलेजियम प्रणाली द्वारा भेजा जाता है उसे ही सुप्रीम कोर्ट का क्या बनाया जाता है, न्यायाधीश बनाया जाता है। ठीक, तो आपको पता चल गया कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति कैसे होता है जी। ठीक, अब आर्टिकल नंबर 124(3 देखते हैं। 124 आपका 3। मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि आपको सरल तरीके से सारी चीज़ें आपको समझा पाऊँ। आर्टिकल 124(3 में बताया है योग्यता, शायद ही ऐसी जानकारी कहीं पे मिलेगा, अच्छी बात है मिलता है तो, लेकिन कोशिश है कि आप लोगों को अच्छे से बताऊँ। योग्यता बताया गया है, तो योग्यता में क्या है आपका इम्पोर्टेंट है योग्यता में कि वह योग्यता में कि वह भारत का नागरिक हो, भाई बिना भारत के नागरिक को तो हो नहीं सकता। साथ ही साथ वह पाँच साल, पाँच वर्ष में उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, क्या पाँच साल तक, पाँच साल तक वह न्यायाधीश कहीं पे बना हो, कहीं पे पाँच साल तक, या दस साल का उसको अधिवक्ता या वकील हो, ठीक है, वो क्या कर सकती है, या है ना दोनों पे या रहेगा, पाँच साल कहीं पे क्या हो न्यायाधीश हो हाई कोर्ट में, या फिर आपका हाई कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, या दस साल का वो, वो वकील होना चाहिए, अधिवक्ता होना चाहिए, या ना या रहेगा ऑप्शन में।
सॉरी, दोनों में से किसी भी एक की क्वालिटी उनके पास होना चाहिए, तो वह क्या हो सकता है, उनकी योग्यता बताया गया। <coughs> सॉरी, एक सौ चौबीस तीन में, एक सौ चौबीस चार पाँच में देखते हैं। एक सौ चौबीस चार पाँच में क्या बताया गया है जी, वो उसको सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश को उसको पद से हटाने की बताया गया, पद से हटाने का प्रतिक्रिया बताया गया है। ठीक है, तो उसको पद से हटाने का, ये जो बीच में इमेज है वो डिस्टर्ब कर रहा है जी यहाँ पे लिखने का, चलो कोई बात नहीं। पद से हटाने के बारे में देखते हैं। पहला बात यह है कि वह पद खुद छोड़ सकता है। छोड़ेगा किसको, अपना त्यागपत्र किसे देगा, राष्ट्रपति को हम लोग देख रहे हैं। साथ ही साथ दूसरा, वो अगर पैंसठ वर्ष का हो गया तो वो खुद रिटायरमेंट हो जाएगा, है ना। न्यूनतम आयु का प्रावधान नहीं है संविधान में, इसकी न्यूनतम आयु का कोई प्रावधान नहीं है, याद रखेंगे, न्यूनतम आयु का, न्यूनतम आयु का किसी प्रकार का प्रावधान नहीं है। और फिर महाभियोग द्वारा, वैसे महाभियोग अगर देखा जाए तो अपने लोकल पब्लिकेशन में महाभियोग के बारे में डिटेलिंग दिया है, लेकिन जो एकदम एंथेटिक बुक है जैसे लक्ष्मीकांत है, इन सब में महाभियोग राष्ट्र सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बारे में नहीं दिया है। पर भी हम लोग जो छत्तीसगढ़ में दिए उनके बारे में दिया है, तो थोड़ा सा डिटेलिंग यहाँ पे पढ़ लेते हैं कि महाभियोग के बारे में बताया गया है। सुप्रीम कोर्ट के महाभियोग के बारे में बताया गया है आपका लोकसभा के सौ सदस्य, राज्यसभा के पचास सदस्य, कितना, राज्यसभा के आपके पचास सदस्य मिलकर संसद के किसी सदन में महाभियोग ला सकते हैं। ठीक है, इन अगर लोकसभा के सौ सदस्य हैं तो संसद के किसी भी सदन में ला सकते हैं, राज्यसभा के अगर पचास सदस्य हैं तो संसद के किसी भी सदन में क्या है आपका महाभियोग प्रस्ताव ला सकते हैं। साथ ही साथ आपका दो बटे तीन बहुमत, क्या है, दो बटे तीन बहुमत से दोनों सदनों से पास हो जाता है तो आपका महाभियोग, जो महाभियोग लग जाएगा किसी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर। ये इंपॉर्टेंट याद रखना, वी रमा स्वामी, वी रमा स्वामी जो है आपके, इनके ऊपर महाभियोग लाया गया था बट ये पास नहीं हो पाया था, याद रखेंगे, महाभियोग लाया गया था बट ये पास नहीं हो पाया था। ये हो गई महाभियोग की प्रतिक्रिया सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की। किसमें बताया गया है आपका, उसको हटाने के बताया गया है। साथ ही साथ अपन देखते हैं आर्टिकल नंबर एक सौ चौबीस छः, एक सौ चौबीस छः में क्या बताया गया है कि उसके शपथ, शपथ के बारे में जानकारी बताया। आपको शपथ बताया हूँ, शपथ कौन दिलाता है, राष्ट्रपति दिलाता है। एक सौ चौबीस में छः में आपका शपथ है, कौन दिलाएगा आपको, राष्ट्रपति दिलाएगा। वो क्या करता है शपथ में, वह भारतीय संविधान के सुप्रीम कोर्ट, जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश है, संविधान का संरक्षण करना और उनकी व्याख्या करने का प्रावधान है। जो सुप्रीम कोर्ट में, जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं, किसको, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, जो सुप्रीम कोर्ट है भारतीय संविधान में सुप्रीम कोर्ट को क्या किया है, संविधान को संरक्षण करने और उसको व्याख्या करने, क्या है आपका, व्याख्या करने का, व्याख्या करने को प्रदान किया गया है। आई होप आर्टिकल 124 और उसके जितने भी सब आर्टिकल थे आपको समझ में आ गए होंगे, अच्छे से समझ में आए होंगे। अब कुछ और मेन आर्टिकल को यहाँ पे हम लोग देखते हैं। मेन आर्टिकल है जैसे आर्टिकल नंबर कहाँ गया जी, 125। एकदम अब सरल तरीके से फटाफट बताते जा रहा हूँ। 125 में न्यायाधीशों का वेतन बताया। न्यायाधीशों का वेतन क्या है जी, आपका न्यायाधीश का वेतन बताया यह केंद्र के संचित निधि में भारित है। क्वेश्चन पूछा गया है ना, केंद्र के संचित निधि में भारित होता है। 127 में तटस्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति, तटस्थ न्यायाधीश, तटस्थ न्यायाधीश क्या होता है, अगर मान लो सुप्रीम कोर्ट में <clears throat> 34 न्यायाधीश बताया हूँ, अगर न्यायाधीशों की संख्या कम है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में जो न्यायाधीशों का पैनल जो कम है, यहाँ पे 34 में से मान लो कम है और लंबित केस ज़्यादा है, क्या है, जो लंबित केस आपके पास ज़्यादा हैं तो हाई कोर्ट के न्यायाधीश को सुप्रीम कोर्ट का अपन न्यायाधीश बना सकते हैं। किसके, हाई कोर्ट के न्यायाधीश को सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बना सकते हैं और उसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तरह उनको पावर रहता है। यह आपका तटस्थ न्यायाधीश आर्टिकल पूछा जाता है 127 में। 128 में बताया गया सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की नियुक्ति, ये भी वही कंडीशन है जो सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की नियुक्ति में क्या है आपका <clears throat> अगर सुप्रीम कोर्ट के जो पैनल 34 पैनल है उसमें किसी एक मतलब कमी होता है और केस हमारे पास ज़्यादा है तो जिस सेवानिवृत्त न्यायाधीशों को नियुक्ति कर सकते हैं, इनका भी पावर सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तरह रहता है। आर्टिकल 137 में बताया गया है कि 137 में न्यायिक पुनर्विलोकन, न्यायिक पुनर्विलोकन 137 में, तो यहाँ पे क्या है, सुप्रीम कोर्ट कोई निर्णय लिया, मान लो कोई, मान लो कोई निर्णय लिया, कोई भी निर्णय लिया और उसे बाद में लगता है कि निर्णय गलत है तो वो उसे पुनर्निरीक्षण कर सकता है और उसको निर्णय को भी बदल सकता है। किसमें बताया, एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस में बताया गया है। एक सौ तिरालीस बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, राष्ट्रपति की उच्चतम न्यायालय से सलाह मांगने की शक्ति है। राष्ट्रपति अगर चाहे तो उसे सलाह मांग सकता है, किससे, हाई कोर्ट से, और हाई कोर्ट जरूरी नहीं उसको सलाह दे, ये भी जरूरी नहीं। और राष्ट्रपति को अगर मान लो सलाह दे दिया तो राष्ट्रपति उस सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं है। ये दोनों बात याद रखना, क्या है, हाई कोर्ट सलाह देने के लिए ज़रूरी नहीं सलाह दे राष्ट्रपति को, अगर सलाह दे भी दिया तो वो बाध्य नहीं है। कौन बाध्य नहीं है, राष्ट्रपति बाध्य नहीं है। किसमें बताया, एक सौ तिरालीस में बताया गया है। ठीक, आपका बत्तीस, आर्टिकल नंबर बत्तीस में क्या है, मौलिक अधिकारों के उल्लंघन पर रिट जारी करता है। आप सभी को पता है, हम लोग मौलिक अधिकार पढ़े थे तो पांच प्रकार के रिट जारी कर सकता है कौन, सुप्रीम कोर्ट आपका पांच प्रकार के रिट जारी कर सकता है। पांचों प्रकार का बहुत अच्छे से डिटेलिंग से बताया हूँ मैं, आप मौलिक अधिकार में देख सकते हैं टॉपिक में।
ठीक, तो ये आपके महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इनको भी आप लोग अच्छे से याद कर लेंगे। ठीक, तो सुप्रीम कोर्ट के सभी शक्ति और न्यायाधीशों की नियुक्ति या पद हटाने वाले प्रावधान को बहुत डिटेलिंग से हम लोग यहाँ समझ लिए हैं। अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर पहला, देखो सारी चीज़ें आपसे बनते जाएंगे, बस आप डिटेलिंग जो बताएं उसको आप लोग अगर अच्छे से समझे हैं तो कोशिश किया मैं अच्छे से समझाने का। अब क्वेश्चन नंबर पहला बोलता है कि वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या, वर्तमान में पूछा है, पहले कितना था, सात प्लस एक आठ था, अभी कितना है जी, सबका आंसर आ गया होगा चौंतीस। ठीक, नेक्स्ट है आपका सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? एकदम सरल है, किसके द्वारा की जाती है, मैं आप नहीं, राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट की रिट जारी करता है, कितने प्रकार के रिट जारी करते हैं बताया हूँ मैं, पांच प्रकार का। कौन से आर्टिकल के तहत, कमेंट करके जरूर बताइए आप लोग। ठीक है, नेक्स्ट है आपका सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन किससे आहत होता है? सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन, मैं बताया सर्वोच्च न्यायालय के जो वेतन आर्टिकल बताया हूँ किसमें जी, कौन सा आर्टिकल, 125 में उनके वेतन के बारे में बताया हूँ। 125 में आर्टिकल वेतन है, लेकिन वह किस पे भारित होता है, संचित निधि पे भारित होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए, वकील होना चाहिए। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या एडवोकेट क्या है आपका बताया हूँ, कम से कम पाँच वर्ष या दस वर्ष का क्या होना चाहिए, उसको वकील होना चाहिए। एडवोकेट अलग होता है, वकील अलग होता है ना। ठीक, अधिवक्ता पाँच वर्ष का एडवोकेट होना चाहिए और दस वर्ष का अधिवक्ता होना चाहिए या, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या जी, आपका आंसर बी। ठीक, उच्च न्यायालय का एडवोकेट, सॉरी एडवोकेट मतलब वकील ही होता है, थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। एडवोकेट वकील होता है जो दस वर्ष का होना चाहिए, पाँच साल का हाई कोर्ट का न्यायाधीश होना चाहिए, हाई कोर्ट का ना। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है भारत में, कति गए जी, हाँ नेक्स्ट है भारत में उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? उच्चतम न्यायालय में बढ़ाना और घटाना किसके पास बताया हूँ, यह सब संसद के हाथों में है, भारतीय संसद, भारत के संसद के हाथों में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी है? एकदम सरल है, सेवानिवृत्ति की आयु कितने बताएं, पैंसठ ईयर, सिक्सटी फाइव। ठीक, नेक्स्ट है मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट कितने प्रकार के रिट जारी करते हैं? कई बार बताए हूँ, आंसर कमेंट करके जरूर दीजिए। नेक्स्ट है संविधान के किस आर्टिकल में सुप्रीम कोर्ट में तटस्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति, ये तटस्थ न्यायाधीश क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट के जो पैनल होते हैं चौंतीस पैनल में अगर इनकी संख्या कम होती है और सुप्रीम कोर्ट में केस लंबित हैं बहुत ज़्यादा हैं, तो क्या करते हैं हाई कोर्ट के न्यायाधीश को यहाँ पे लाते हैं, वो हाई कोर्ट को उनको पावर सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की तरह दिया जाता है। ये तटस्थ न्यायाधीश है। आर्टिकल क्या है, आर्टिकल क्या है तटस्थ न्यायाधीश का आर्टिकल जरूर बताइए। आर्टिकल हो जाएगा एक सौ तटस्थ एक सौ सत्ताईस आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, सुप्रीम कोर्ट के गठन के समय सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या कितनी थी? जब गठन हुआ कब हुआ? आंसर 1950 आना चाहिए जबान से। ठीक, अब सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या कितनी थी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। ठीक, वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? मुख्य न्यायाधीश बताया हूँ, पचासवें नंबर का न्यायाधीश है आपका धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ आपके पचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में सुप्रीम कोर्ट से संबंधित प्रावधान है? स्टार्टिंग ही बताया, 124 से एक में सुप्रीम कोर्ट के प्रावधान देखे गए हैं। मैं जो डिटेलिंग बताया हूँ उसको अगर समझ ली ना तो सारे क्वेश्चन बनेंगे और इतना सफिशिएंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए, और शायद बहुत डिटेलिंग से आपको समझाने की कोशिश किया हूँ मैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं। कैसे कैसे हटाए जा सकते हैं जी? संसद में महाभियोग प्रस्ताव होने पर। क्या बोल रहे हैं? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं। ठीक, कैसे हटाए जा सकते हैं? संसद में महाभियोग प्रस्ताव पारित होने पर। संसद में महाभियोग प्रस्ताव पारित होने पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक, नेक्स्ट है आपका, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सुप्रीम कोर्ट को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति दी गई? न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किसमें दिया गया है? किसमें दिया गया है जी? आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए, आंसर क्या होगा। सीधी सी बात है यार, कहाँ चले गए? ऑप्शन नंबर सी में जाओ ना। ठीक, नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है? भाग किसमें संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है? अच्छा, अभी जो टेंडर के बारे में आप लोगों का डिस्कस चल रहा था कि टेंडर टेंडर तीसरे टेंडर के बारे में जानकारी दो, फिर मैं वही बात बोलूँगा, चाहे तीसरा है चाहे चौथा है, वो एकदम फिक्स है। बीजेपी सरकार आठ महीने का सरकार हो गया है, आठ माह हो गए उनको, आठ से सात से आठ माह बने, है ना। लेकिन अभी तक बीजेपी सरकार को कोई वैकेंसी आया है कि कोई जॉब आया है क्या? नहीं आया है। देखा जाए तो कोई आया नहीं है, वो ऐसी खींच रहा है। कब आएगा? जब नगरीय निकाय का चुनाव होगा ना, आचार संहिता के समय, उस समय लुभाने के लिए फिर आपको दिया जाएगा वैकेंसी। और उसका भर्ती कब होगा, क्या होगा, पता नहीं। तो आपका जो टेंडर है, तीसरा टेंडर है, वो फिर शायद ही पास हो पाएगा, फिर वो हो जाएगा। डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, फैक्ट चीज़ बता रहा हूँ। फिर वो क्या होगा, शायद तीसरा टेंडर पास होगा, हो गया तो अच्छी बात है। अब क्या होगा, कब होगा नहीं पता, लेकिन इधर उधर की बातें आप लोग मत ध्यान दो कि कब टेंडर होगा, क्या पास होगा, वो सब फालतू बातें हैं।
दिमाग से हटा दो। मेरे को मेहनत करना है, मेरे को वर्दी चाहिए तो मेरे को पढ़ना है। अभी बरसात है, नहीं जा पा रहा है ग्राउंड, तो घर में कुछ आधा घंटा एक घंटा अपना कुछ वार्म अप कर लो, एक्सरसाइज कर लो, लेकिन पढ़ाई कंटिन्यू चार से पाँच घंटा अपना रखना है, है ना। चार से पाँच घंटा, जो मेरे स्पेशल खास स्टूडेंट हैं उनको बोल रहा हूँ, चार से पाँच घंटा आप पढ़ते रहिए, बाकी चीज़ें छोड़ दीजिए, कब क्या होगा उसको छोड़ दो, पढ़ाई अपना इंपॉर्टेंट रखिए, ठीक। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा भाग पाँच, ठीक। नेक्स्ट है, किसे संविधान का संरक्षक माना गया है? भाई आप हम तो नहीं है, सुप्रीम कोर्ट है संविधान का संरक्षक। नेक्स्ट है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसे देगा? राष्ट्रपति को देगा। फटाफट बनेगा आपसे क्वेश्चन। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश चुने जाने के लिए किसी भी व्यक्ति को कितने वर्ष तक उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीश होना चाहिए? देखो हाई कोर्ट में न्यायाधीश होना चाहिए, हाई कोर्ट में न्यायाधीश पाँच साल है ना, और उसको दस साल का क्या होना चाहिए, एडवोकेट या वकील होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को अगर उसके पद से हटाना है तो लोकसभा में कितने सदस्य? लोकसभा में महाभियोग के लिए सौ बताया हूँ, राज्यसभा में कितना है आपका पचास, और दोनों से दो बटे तीन अगर बहुमत से पास होता है तो वो अपने पद से त्याग पत्र देगा। भारतीय संविधान में सुप्रीम कोर्ट को किस अधिनियम द्वारा लिया गया है? ये नहीं बताया हूँ, लेकिन याद रखिए किस अधिनियम द्वारा। भारतीय संविधान में अधिनियम है, ये भारतीय होगा ना, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, भारत शासन है ना, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, ठीक। तो टोटल यहाँ पे हम लोग बीस एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व किए, कितने बीस एमसीक्यू जो बहुत मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू थे, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत लाभदायक होगा, सिद्ध होगा, अच्छा होगा। तो आपके लिए एक होमवर्क है, दो क्वेश्चन मैं होमवर्क का देता हूँ। आपका पहला क्वेश्चन, भारत में उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकतम किसके पास है? न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने या घटाने का किसके पास है, बताया हूँ, बनना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट के गठन कैसे, सुप्रीम कोर्ट के गठन के सुप्रीम कोर्ट की संख्या कितनी थी, ये है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को कमेंट में ज़रूर बताइए। होमवर्क का है, होमवर्क का लास्ट जो होमवर्क का था आ, इस बार जिसका पहला कमेंट आएगा व्हाट्सअप में या यूट्यूब में, उसका ज़रूर आपको नाम बताऊंगा मैं। नेक्स्ट टाइम क्या था उसका नाम मैं भूल गया, लिखा था कहीं पे मिल नहीं रहा है। किसने पहले कमेंट किया था कि सर उसका आंसर दो क्वेश्चन पूछा था, एक तो एनीमिया में प्रथम स्थान छत्तीसगढ़ है, आपका कौन सा सीजी है, और दूसरा क्वेश्चन था आपका मेरे को याद नहीं आ रहा है, दूसरा क्वेश्चन एक और था, दो क्वेश्चन थे। आज के एक क्वेश्चन सबका आना चाहिए, ठीक। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो अपना ख्याल रखिए, अभी खासकर मौसम ख़राब है तो सबको बुखार, आपका फीवर, सर्दी जुकाम सब चीज़ें हो रहा है, तो सारी चीज़ों को मस्त उबाल के पानी पीजिए, क्योंकि वही एक काम है। उबाल के पानी कीजिए, प्राणायाम कीजिए, योगा कीजिए, अपने स्वास्थ्य रखिए, क्योंकि स्वास्थ्य ठीक रहेगा तभी आप पढ़ पाओगे, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए।